नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. वृश्चिक राशि वालों, मंगल देव वक्री होकर राशि परिवर्तन कर रहे हैं। अभी तक मेष राशि में विराजमान थे, अब 4 अक्टूबर को मीन राशि में प्रवेश करेंगे और मीन राशि में टेढ़ी चाल चलते हुए 14 नवंबर को एक बार मार्गी होंगे फिर से, और 24 दिसंबर को पुनः मेष राशि में मीन राशि से निकल कर आएंगे। यानी पूरे 81 दिनों तक, 81 डेज तक मंगल देव का ये गोचर आप वृश्चिक राशि वालों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव डालेगा, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। वृश्चिक राशि वालों, मंगल आपके पंचम भाव में आएंगे। अब पंचम भाव जिसको आपके बुद्धि का भाव कहते हैं, आपके योजनाओं का घर माना जाता है। जब मंगल यहाँ आएंगे तब क्या होगा? तब आपको इस समय कुछ चीज़ों में बदलाव करना होगा। आपकी जो दृष्टिकोण है वह आपको लाभ भी कराएगा, लेकिन आप कहीं भी पैसे इन्वेस्ट करने के पहले सोच विचार कर लें और एक ही जगह बहुत सारा पैसा लगाने से अच्छा है कि थोड़ा-थोड़ा कर कर कई जगह लगाएं, तब आपको लाभ मिलेगा। वैसे छोटी-छोटी धनराशि अलग-अलग चीज़ों में लगाने से इस समय मंगल आपको उसके बेनिफिट दिलाएंगे। अगर हम आपके पर्सनल लाइफ की बात करें तो मंगल पंचम भाव में है, थोड़े से चिड़चिड़ाहट देंगे, थोड़ी सी परेशानी देंगे, आपके स्वभाव में थोड़ा सा रूखापन आएगा, जिसके कारण आपके जो रिश्ते हैं यहाँ पर रिश्तों में दरार आएगी। यानी आपको अपनी वाणी, अपने स्वभाव पर काम करना होगा ताकि रिश्तों में प्रेम बना रहे। अगर आप शादीशुदा हैं तो आपके बच्चों के स्वभाव का भी आपको ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि बच्चों के साथ कुछ बातों को लेकर कहीं मतभेद ना हो जाए, इसका ध्यान रखना होगा। और दूसरी तरफ यहाँ कोई भी काम आप करते हैं तो पहले उसके लिए आप एक डाटा तैयार करें, आपको कैसे आगे बढ़ना है, फिर काम करें। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए समय अच्छा रहेगा, क्योंकि उच्च शिक्षा की प्राप्ति के लिए भी अच्छा है। और अगर इस समय आप, अ, कोई रिजल्ट आने हैं तो यकीनन मंगलदेव यहाँ आपका साथ देते नजर आएंगे। स्वास्थ्य की समस्या परेशान करेगी, खासकर पेट की समस्या, तो अपने खान पान का बहुत ख्याल बनाए रखिएगा, नहीं तो बेवजह आपकी परेशानी बढ़ जाएगी। वैसे पंचम भाव में मंगल के आने से मेहनत करवाएगा और मेहनत का लाभ भी देगा। खासकर जो विद्यार्थी हैं, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, अभी आपको दुगने रफ्तार से मेहनत करनी है और इसका फल आपको मिलेगा।
संतान यहाँ पर आपका डेवलप करेगा, आपका करियर बेहतर होगा, लेकिन आपको एक्टिव रहना होगा। आपका जो अंदर एक विवेक है, आपके अंदर जो एक गर्माहट है, उस पर काबू पाइए और विवेक से काम लें। तो आपको रात को सोने के समय अपने सिरहाने पानी रखकर सोइए, सुबह उठकर उस पानी को गमले में डाल दें, ताकि आपके मन मस्तिष्क पर जो गर्मी है, जो निगेटिव प्रभाव है, वो दूर हो जाए। और ऐसा आप रोज कीजिए जितने दिन मंगल आपके पंचम भाव में विराजमान है, तभी आपको इसके शुभ फल मिलेंगे। अगर लव रिलेशनशिप की बात करें तो बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि किसी बात को लेकर कहीं आपके रिश्तों में दरार ना आ जाए। हालांकि इस समय आपके बेवजह के खर्चे बढ़े हुए भी नजर आएंगे, थोड़े से संभालें, खर्चों पे कंट्रोल रखें। उपाय के तौर पर हनुमान चालीसा पढ़कर ही दिन की शुरुआत करें और संभव हो तो मंगलवार के दिन गाय को अपने हाथ से गुड़ खिलाएं। फिलहाल विदा लेते हैं। हर हर महादेव।